नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं एक बहुत ही important टॉपिक के ऊपर, जो कि आपके यूजीसी NET पेपर वन के लिए, यानी कि आप सभी का जो कॉमन पेपर है उसके लिए काफ़ी important रहेगा। साथ ही साथ पीएचडी का जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है उसमें चाहे आपका रिटन टेस्ट हो गया और चाहे आपका इंटरव्यू हो गया, इन दोनों के लिए आज की वीडियो का टॉपिक बहुत ही वैल्यूएबल रहेगा, बहुत ही मूल्यवान रहेगा। और आज की वीडियो का टॉपिक है Scientific Method, यानी कि वैज्ञानिक पद्धति। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि वैज्ञानिक पद्धति किसे कहते हैं, साथ ही साथ जानेंगे वैज्ञानिक पद्धति की विशेषताएं क्या है, Scientific Method के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या-क्या हैं और क्यों ये, अ, सोशल साइंस के फील्ड के जो रिसर्चर हैं ये इसका उपयोग ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में कर रहे हैं अपने शोध में, क्या गुण है। तो देखिए, सबसे पहले हम जानने की कोशिश, अ, आपको समझाने की और आपको फोकस कराने की कोशिश करेंगे कि वैज्ञानिक पद्धति है क्या। तो देखिए, कहा गया कि साधारणतः उस पद्धति यानी कि उस मेथड को, अ, Scientific Method यानी वैज्ञानिक पद्धति कहा जाता है जिसमें अध्ययनकर्ता तटस्थ, तटस्थ का मतलब होता है कि, अ, बायसनेस फ्री होके, ठीक है, विदाउट बायसनेस या निष्पक्ष रहकर किसी विषय, किसी सब्जेक्ट, किसी समस्या यानी प्रॉब्लम या कोई घटना, कोई, अ, फिनोमिनन है, ठीक है, कोई फिनोमिना है का अध्ययन करता है। इस हेतु वह अवलोकन करता है, प्रश्नावली, अनुसूची या किसी अन्य प्रविधि की सहायता से तथ्य संकलित करता है, फैक्ट क्या करता है, इकट्ठा करता है, उनका वर्गीकरण करता है, क्लासिफिकेशन करता है, उसका सारणीयन करता है यानी कि टेबुलेशन, अ, कहें, कोडिंग कहें करता है, विश्लेषण करता है, फिर क्या करता है, उसका एनालिसिस करता है, फिर व्याख्या करता है, फिर एक्सप्लेन कर देता है और कार्य कारण संबंध का पता लगाता है। और कॉज जो आपका इफेक्ट है, ठीक है, जो आपका काम हो रहा है, जो कार्य हो रहा है, कोई घटना होता है, उसके पीछे का कारण क्या है, उन संबंध को पता लगाता है आपका Scientific Method और सामान्यीकरण करता है यानी जनरलाइजेशन करता है और आपका वैज्ञानिक निष्कर्ष निकालता है और नियमों व सिद्धांतों का प्रतिपादन करता है, इनका सत्यापन करता है। इससे इसकी पूर्वानुमान या भविष्यवाणी करने की क्षमता बढ़ जाती है। तो यहाँ पे अगर ये लाइनें अगर आप पढ़ते हैं, ध्यान देते हैं, माइंड में रखते हैं, एनालिसिस करते हैं, तो रिजल्ट निकल के आएगा कि वैज्ञानिक पद्धति, ठीक है, ऐसी पद्धति है जिसमें जो स्टडी होता है वो बाइसनेस फ्री होता है, ठीक है। इसमें कोई समस्या हो गई या कोई घटना हो गई, ठीक है, उसके लिए हम क्या करते हैं, एक देखें तो बाइसनेस फ्री होके जो जैसा हो रहा है हम उसको वैसे ही देखते हैं और उससे वैसे ही जो डेटा हमें प्राप्त होता है वैसे ही उसको संकलित करते हैं। कैसे, चाहे डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन के थ्रू और चाहे हम क्वेश्चनायर के थ्रू किसी से निकलवा सकते हैं, चाहे शेड्यूल बना सकते हैं, ठीक है। और फिर इन डेटा के आधार पे हम क्या करते हैं, हम डेटा के आधार पे एनालिसिस करते हैं। इस डेटा पे हम अच्छे तरीके से एनालिसिस करते हैं, जो रिजल्ट आता है उसकी व्याख्या करते हैं और जो कारण है, ठीक है, जिसके कारण कार्य हो रहा है, कोई घटना है, उसके पीछे क्या कारण रहा है, ठीक है, उस संबंध का ये पता लगाता है, उसको बाहर निकाल के लाता है और फिर क्या कर देता है, सबके सामने इसको बता देता है, यानी जनरलाइज कर देता है, सबको इसके बारे में पता चल जाता है। और साथ ही साथ अगर जनरलाइज है तो ये है कि अगर सिचुएशन बनती है, जिस जिस सिचुएशन में ये घटना हुई है, तो उस सिचुएशन में अगर ये कारण रहे, ठीक है, और आपका घटना हो तो आपका प्रभाव वही निकल के आएगा जो यहाँ पे निकाला गया है, जो रिजल्ट यहाँ पे दिया गया है। देखिए कहा गया इससे उसकी पूर्वानुमान या भविष्यवाणी करने की क्षमता बढ़ जाती है। यानी कि कोई आप रिसर्च करते हैं किसी घटना के बारे में, ठीक है, आप Scientific Method के थ्रू आप उसके प्रभाव को या उससे जो भी कारण रहा उसको जानने की कोशिश करते हैं और जान जब जाते हैं, जनरलाइज कर देते हैं, तो पूर्वानुमान और भविष्यवाणी करना भी आसान हो जाता है, क्षमता बढ़ जाती है, जिससे कि आप कहीं पे भी बताएंगे कि अगर ऐसा घटना होता है तो उसके पीछे ये प्रभाव रहा है, ठीक है, ये कारण रहा है, और ऐसा कारण अगर कहीं होता है तो फिर घटना ऐसी ही होगी, ठीक। तो यहाँ पे ये चीज़ें हो गई। आगे देखिए कहा गया है कि वैज्ञानिक पद्धति के अर्थ के संबंध में लुंडबर्ग जो हैं ये कहते हैं व्यापक अर्थ में, व्यापक अर्थ में वैज्ञानिक पद्धति तथ्यों को व्यवस्थित अवलोकन, ठीक है, एक सिस्टमेटिक ऑब्जर्वेशन, वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन तथा व्याख्या, एक्सप्लेन, एक्सप्लेनेशन से निर्मित है। इसे अन्य शब्दों में स्पष्ट करते हुए अपने अन्यत्र लिखा है कि समाज वैज्ञानिकों में यह दृढ़ विश्वास पाया जाता है कि उनके सम्मुख जो घटनाएं हैं उनका समाधान सामाजिक घटनाओं के बुद्धिमा बुद्धिमत्तापूर्ण और व्यवस्थित अवलोकन, सत्यापन, वर्गीकरण तथा विश्लेषण द्वारा ही संभव है। अपने यथार्थ स्वरूप में इसी उपागम को वैज्ञानिक पद्धति कहते हैं। तो चलिए अब आपको पता चल गया होगा कि वैज्ञानिक पद्धति है क्या, ठीक, यानी कि एक सिस्टमेटिक तरीके से किसी घटना के बारे में जानकारी इकट्ठा करना विदाउट कोई आपका उस पर कोई थिंकिंग स्पेशल या कोई आपका बायसनेस उस पर नहीं पड़ना चाहिए। पूरा का पूरा बायसनेस फ्री होके आपको ऑब्जर्व करना है किसी घटना को और फिर उसके आधार पे जैसे ही घटना घट रही है उसके आधार पे वैसे ही आप उसकी व्याख्या कर देंगे। यही आपका वैज्ञानिक पद्धति है। आगे चलते हैं। अब देखिए वैज्ञानिक पद्धति की जो मुख्य विशेषताएं हैं उसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे क्या हैं। देखिए सबसे पहला कहा गया कि ज्ञान का आधार वैज्ञानिक पद्धति, यानी कि अगर ज्ञान का आधार यानी कि ज्ञान अगर आपको लेना है, यानी कुछ नई चीज़ें नॉलेज आपको रिसीव करना है, तो उसका जो देखिए बेस जो होता है ना वैज्ञानिक पद्धति होता है। कहा गया है कि वैज्ञानिक पद्धति के द्वारा ही ज्ञान प्राप्त होता है। देखिए कहा गया है कि मूर्त और अमूर्त, यानी कि जो आपका आ, सामने दिखाई दे रहा है या आपके दिमाग में जो चल रहा है, ठीक है, मूर्त हो या अमूर्त हो, कहा गया है कि सामाजिक तथ्यों को अध्ययन के लिए समाज विज्ञान विभिन्न वैज्ञानिक पद्धति का प्रयोग करते हैं। उदाहरण के रूप में ज्ञान प्राप्त या ज्ञान प्राप्त करने या तथ्य एकत्रित करने हेतु समाजमिति सोशियोमेट्री आपका हो गया, अवलोकन पद्धति हो गया, अनुसूची हो गया, प्रश्नावली पद्धति हो गया, सामाजिक सर्वेक्षण पद्धति हो गया, व्यक्तिगत जीवन अध्ययन पद्धति हो गया, सांख्यिकी पद्धति, साक्षात्कार हो गया, ऐतिहासिक पद्धति हो गया का प्रयोग किया जाता है। इसमें एक इसमें से एकाधिक एक से अधिक पद्धतियों को काम में लेते हुए सामाजिक घटनाओं का अध्ययन किया जाता है। तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे वैज्ञानिक पद्धति से जुड़े हुए यहाँ पे चीज़ें हैं, कहा जा रहा है इनका उपयोग करके, ठीक है, सामाजिक घटनाओं का क्या किया जाता है, स्टडी किया जाता है। आगे कहा गया है कि अवलोकन द्वारा तथ्यों को एकत्रित किया जाता है। वैज्ञानिक पद्धति के अंतर्गत तथ्यों को संकलन करने हेतु जो है अनुसंधानकर्ता प्रत्यक्ष निरीक्षण यानी कि डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन और आपका अवलोकन करते हैं। इसमें काल्पनिक या दार्शनिक विचारों का कोई स्थान नहीं है, यानी कि जो आपके सामने है वही है, ना कि आप कल्पना करेंगे कि ऐसे है वैसे है, नहीं, जो आपके सामने जो मिलेगा उसी को आप रिकॉर्ड करेंगे। इसमें इसमें तो अध्ययनकर्ता स्वयं घटना स्थल पर पहुंचकर घटना का निरीक्षण कर निरीक्षण और तथ्यों का संकलन करते हैं। यदि समाज वैज्ञानिक को बाल अपराध या आपका वेश्यावृत्ति की समस्या का अध्ययन करना है या भीड़ व्यवहार के संबंध में जानकारी प्राप्त करनी है तो वह इनसे संबंधित तथ्यों को स्वयं घटना का अवलोकन करते हुए एकत्रित करेगा। तो यहाँ पे देखिए ये गुण आपके साइंटिफिक रिसर्च के जो मेथड है, ठीक है, Scientific Method, उसके अंतर्गत ये सब गुण आ जाएंगी।
तो अगर ये फॉर्मेट यूज किया जाता है रिसर्च में तो आपका रिसर्च कहें तो वो काफ़ी देखें तो एक स्ट्रांग रहेगा, वो वेरीफाइबल रहेगा, ठीक है। देखिए कहा गया है कि तथ्यों के वर्गीकरण एवं विश्लेषण किया जाता है। देखिए कहा गया है कि तथ्यों का वर्गीकरण एवं विश्लेषण किया जाता है। देखिए असंबद्ध या बिखरे हुए आंकड़ों या तथ्यों के आधार पर कोई वैज्ञानिक निष्कर्ष निकलना संभव नहीं है। यानी कि कोई अगर आपके डेटा दे दिया जाए या बिखरे हुए बहुत सारे आपके पास आंकड़े कोई इकट्ठा कर दिया जाए, चाहे आपका आ, लिखा हुआ डेटा हो या आपके पास रिकॉर्डेड कोई डेटा हो, आपने चाहे ऑडियो ऑडिएबल रिकॉर्ड आपने डेटा किया है, तो इसका कोई मतलब नहीं निकल के आता है। कहा गया कि सही निष्कर्ष निकालने के लिए यह आवश्यक है कि प्राप्त तथ्यों को व्यवस्थित एक क्रमबद्ध किया जाए। यानी कि जो आपके फैक्ट निकल के आए हैं, जो डेटा निकल के आ रहे हैं, उनको क्या करें, सिस्टमेटिक तरीके से व्यवस्थित करें, क्रमबद्ध किया जाए, ठीक है। इसके लिए तथ्यों को समानता के आधार पर यानी कि लेबलिंग करें, कोडिंग करें। कहा गया है पर विभिन्न वर्गों में बांटा जाए, यानी कि अलग अलग कैटेगरी में बांटा जाए। यह कार्य वर्गीकरण के अंतर्गत आता है। इसमें इसके पश्चात तथ्यों का सावधानीपूर्वक विश्लेषण किया जाता है। यानी कि बहुत सारे डेटा हैं, उसमें से डेटा आपको वो निकालना है जो आपके रिसर्च से जुड़े हुए हैं, ठीक है। उसको सिस्टमेटिक तरीके से आपको निकालना है, उसको क्लासीफाई करना है, ठीक। उसके बाद क्या करना है, सावधानीपूर्वक आपके डेटा का एनालिसिस करना है। और किसी भी विषय को विज्ञान मानने का प्रमुख कारण यह है कि उसमें सही निष्कर्षों तक पहुंचने के लिए तथ्यों का वर्गीकरण एवं विश्लेषण किया जाता है। तो ये चीज़ें हो गई। आगे कहा गया इसमें जो गुण है कि क्या है का उल्लेख किया जाता है। तो देखिए ये क्या है का उल्लेख करता है। देखिए कहा जा रहा है वैज्ञानिक पद्धति के अंतर्गत वास्तविक घटनाओं की विवेचना की जाती है। कोई भी विज्ञान इस बात पर विचार नहीं करता कि क्या अच्छा है और क्या बुरा है, ठीक है। यानी यहाँ पे कहा जा रहा है कि क्या होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए, इस क्या अच्छा है क्या बुरा है, इसका विवेचना, इसका उल्लेख नहीं करता है, इसको एक्सप्लेन नहीं करता है ये आपका Scientific Method. ये कह रहा है कि वह तो घटनाओं तथा तथ्यों का यथार्थ चित्रण करता है। आपका Scientific Method जो है ये आपका जो घटना है, जो समस्या है, उस समस्या का यथार्थ चित्रण, जो भी चीज़ें निकल के आती हैं, जो पीछे घट, जो घटना घटी है, जो पीछे कारण है जिसके कारण ये घटना घटी है, वो प्रभाव, जितनी भी चीज़ें इसके अंतर्गत आती हैं वो सीधे के सीधे आपका निकाल के लाएगा व्यक्ति और व्याख्या कर देगा, उसके बारे में बताएगा। वे जिस रूप में हैं उनका ठीक वैसा ही चित्रण करता है, क्या है का उल्लेख करता है। उदाहरण के रूप में विज्ञान तो संयुक्त परिवार प्रथा या जाति व्यवस्था का प्राप्त तथ्यों के आधार पर ठीक उसी रूप में उल्लेख करता है जिस रूप में वे हैं, न कि इस बताने का प्रयत्न करता है कि ये अच्छी हैं या ये बुरी हैं, ठीक है। तो ये नहीं कहता है कि क्या चीज़ें अच्छी क्या बुरी हैं, जो चल रहा है उसके बारे में ये निकल के निकाल के रिजल्ट लाता है और बताता है कि भाई जो चीज़ें घट रही हैं उसके पीछे ये एक कारण है। अब अच्छा और बुरा क्या है इसका ये कहें तो अपना कोई कहें तो विचार नहीं रखता है, ठीक है। आगे चलते हैं। कार्य कारण संबंध की विवेचना की जाती है। देखिए इसमें वैज्ञानिक पद्धति के अंतर्गत घटनाओं, तथ्यों और विभिन्न समस्याओं के कार्य कारण संबंध का जानने का प्रयत्न किया जाता है। Scientific Method क्या कि जो आपका घटना घट रही उसके पीछे, ठीक है, या जो कार्य हो रहा है उसके पीछे का कारण क्या है। अगर कोई कारण है तभी तो कार्य हो रहा है, तो उसके कारण को ढूंढता है ये आपका वैज्ञानिक पद्धति। संबंध स्थापित करता है कि कौन सा वेरिएबल है जो इस घटना के लिए जिम्मेदार है, उसको ये चेक करता है, उस संबंध स्थापित करता है, व्याख्या करता है। कहा गया है विज्ञान तो किसी घटना या समस्या के पीछे छिपे कारणों की खोज करता है। वह तो यह मानकर चलता है कि कोई भी घटना जादुई चमत्कार से घटित नहीं होती, कुछ विशिष्ट कारण से घटित होती है जिनका पता लगाना वैज्ञानिक दायित्व है। कार्ल मार्क्स का वर्ग संघर्ष का सिद्धांत एवं दुर्खीम का आत्महत्या का सिद्धांत कार्य कारण के सहसंबंध को स्पष्ट करते हैं, कोरिलेशन को स्पष्ट करते हैं। देखिए आगे कहा गया सिद्धांतों की स्थापना की जाती है। वैज्ञानिक पद्धति यानी Scientific Method की सहायता से कार्य कारण संबंधों की विवेचना की जाती है, तथ्यों घटनाओं के पारस्परिक संबंध ज्ञात किए जाते हैं और वर्गीकरण और विश्लेषण किया जाता है और तत्पश्चात सामान्य निष्कर्ष निकाले जाते हैं और इन निष्कर्षों के आधार पर ही सिद्धांत या वैज्ञानिक नियम बनाए जाते हैं। यानी कि जब देख लिया जाता है कोई वेरिएबल है, इस वेरिएबल से ये इफेक्ट पड़ रहा है, ठीक है, तो जब ये वेरिएबल इस तरह से इफेक्ट डालेगा तो ये प्रोडक्ट निर्मित होगा, ये या ये घटना होगी या ये प्रभाव पड़ेगा, ठीक। तो यहाँ पे क्या चीज़ें आ रही हैं, तो व्यक्ति यहाँ पे वो निर्माण कर देगा एक सिद्धांत का और बता देगा कि ये जो घटना घट रही इस कारण हो रही है, अगर ऐसी चीज़ें होंगी तो उसके पीछे यही कारण होगा। यानी अगर कहें तो जब ग्रेविटी के कारण जो सेब जब गिरा, न्यूटन का जो लॉ था, जो सेब गिरते हुए देखा जमीन की तरफ, तो उनको नहीं पता था, लेकिन उसके पीछे के कारण को उन्होंने जब जाना तो पता चला कि, कि आपके जो ग्रेविटी है आपके अर्थ के अंदर, ठीक है, उसकी वजह से चीज़ें ज़मीन की तरफ खींची चली आती हैं, ठीक। तो ऐसी चीज़ें कहीं पे होगी तो वो कहेंगे भाई पीछे ग्रेविटी है। आगे देखिए कहा गया सिद्धांतों की पूर्ण परीक्षा संभव है Scientific Method के द्वारा। देखिए कहा गया समाज विज्ञान की भौतिक शास्त्र या रसायन शास्त्र के समान अपने सिद्धांतों या नियमों की परीक्षा एवं पुनः परीक्षण करने में सक्षम है। इसमें वैज्ञानिक पद्धति की सहायता से तथ्य एकत्रित किए जाते हैं और इस पद्धति से प्राप्त तथ्यों की प्रमुख विशेषता यह है कि इसकी प्रामाणिकता की जांच की जा सकती है।
यानी कि जो पहले से भी जो सिद्धांत बनाए गए हैं, जो नियम बनाए गए हैं, उनको हम फिर से इस Scientific Method से फिर से उनको चेक कर सकते हैं, फिर से उसको वेरीफाई कर सकते हैं। ठीक, तो यहाँ पे ये चीज़ें कही जा रही हैं, इसके अंतर्गत ये विशेषताएं। देखिए कहा जा रहा है सैद्धांतिक सिद्धांत सार्वभौमिक यानी यूनिवर्सल। देखिए कहा जा रहा है कि जो सिद्धांत है ये यूनिवर्सल है Scientific Method के थ्रू अगर निकालते हैं तो। देखिए कहा गया समाज विज्ञान वैज्ञानिक पद्धति को काम में लेते हुए जिन सिद्धांतों का प्रतिपादन करते हैं वो सार्वभौमिक प्रकृति के होते हैं। इसका तात्पर्य यह है कि यदि परिस्थितियां समान रहे तो समाज विज्ञानों में विकसित सिद्धांत विभिन्न समाज और कालों में खरे उतरते हैं। उदाहरण के रूप में यह सिद्धांत सार्वभौमिक रूप से ठीक पाया गया कि पारिवारिक विघटन सामाजिक विघटन पर आधारित है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि इससे आपके Scientific Method से अगर आप रिसर्च करते हैं, कुछ रिजल्ट निकाल के लाते हैं, कोई घटना का पीछे का कारण निकाल के लाते हैं, तो इसको आप जनरलाइज कर सकते हैं, इतना पावर इसमें होता है। अगर वैसी ही परिस्थिति, ठीक है, वैसा ही कहें तो अगर सिचुएशन बनता है तो आपका जो ये रिजल्ट निकलता है वो वहाँ पे भी सेम होगा। तो इसका यूनिवर्सल है, इसको हम कह सकते हैं कि जहाँ जहाँ, ठीक है, परिस्थितियाँ सेम होंगी, जिस परिस्थिति में रिजल्ट निकाला गया है आपके Scientific Method से, तो वो आपका देखें तो वहाँ पे भी लागू होंगी, वहाँ पे भी वही रिजल्ट निकल के आएगा। देखिए कहा गया है भविष्यवाणी करने की क्षमता होती है। कोई भी विषय इस कारण विज्ञान माना जाता है कि वह क्या है, के आधार पर क्या होगा बताने में, अर्थात भविष्यवाणी करने में सक्षम है। यानी कोई भी अगर विज्ञान किसी को कहा जाए कि विज्ञान का पावर किसी में है, कोई साइंटिफिक है, ठीक है, तो उसके अंदर ये गुण पाया जाता है कि वो ये बताने में आ, कहें तो उसके अंदर क्षमता पाई जाती है कि फ्यूचर में, ठीक है, क्या होगा, इसमें वो समर्थ होता है, इसमें वो देखें तो सक्षम होता है। कहा गया अन्य शब्दों में वैज्ञानिक पद्धति की सहायता से संचित ज्ञान भंडार भंडार के आधार पर भविष्य की ओर संकेत करने की प्रत्येक विज्ञान की क्षमता, उदाहरण के रूप में समाज में वर्तमान में होने वाले परिवर्तन को ध्यान में रखकर समाजशास्त्र यह बता सकता है कि भविष्य में सामाजिक व्यवस्था का रूप क्या होगा, जाति व्यवस्था किस रूप में रहेगी तथा परिवार के कौन से प्रकार विशेष रूप से पाए जाएंगे। समाजशास्त्र के मौजूद ज्ञान के आधार पर कहा जा सकता है कि प्राकृतिक विज्ञानों के समान यह भी भविष्यवाणी करने में काफ़ी सीमा तक समर्थ है। यानी कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो आपके साइंटिफिक, जो सोशल साइंस के फील्ड में अगर देखा जाए, इसका उपयोग किया जा रहा है, अगर किया जाता है तो कहा जा सकता है कि आज के परिस्थितियों में जो चीज़ें आ रही हैं, पीछे क्या कारण रहा है कि जो आज में हम इस प्रकार का सिचुएशन देख रहे हैं, तो भविष्य में अगर आज जो चल रहा है तो भविष्य में इसका इफेक्ट क्या होगा, इसके आधार पर हमारा सोसाइटी कैसे होगा, हमारा समाज कैसे होगा, हम इसकी व्याख्या कर सकते हैं। इसके बारे में हम कहें तो भविष्यवाणी कर सकते हैं। देखिए कहा गया है लॉजिक, ठीक है, लॉजिक की यानी तर्क की प्रधानता आपके साइंटिफिक मेथड में आ जाती है। देखिए कहा गया है वैज्ञानिक पद्धति की एक प्रमुख विशेषता यह कि यह तर्क पर आधारित है। तर्क तथ्य और विवेक से जुड़ा होता है। किसी बात को बुद्धिमत्तापूर्वक प्रमाणित या अप्रमाणित किया जा सकता है, इसके लिए तर्क देना आवश्यक होता है। साथ ही आवश्यकता अनुसार तथ्य भी दिए जा सक दिए जाते हैं। वैज्ञानिक पद्धति के अंतर्गत सर्वप्रथम तथ्यों के संकलन के लिए ऐसी पद्धतियों एवं उपकरणों के चुनाव पर जोर दिया जाता है जो तर्कसंगत हो, तार्किक तार्किकता पर आधारित हो। साथ ही इस पद्धति के अंतर्गत संकलित तथ्यों के विश्लेषण की सार्थकता के आधार पर किया जाता है। देखिए कहने का मतलब यहाँ पे आपका ये है कि जो आपका साइंटिफिक मेथड है ये क्या है, ठीक है, कोई चीज़ क्यों हो रहा है, ठीक है, उसके पीछे क्या कारण है, ये पूरा का पूरा इसका उत्तर देने में कहें तो ये सक्षम होता है, ठीक है, जो लॉजिक तर्क की प्रधानता इसमें पाई जाती है। आगे देखिए, देखिए कहा गया है कि वैज्ञानिक पद्धति अनुभव सिद्ध प्रमाणों या तथ्यों पर जोर दिया जाता है, लेकिन तार्किकता के आधार पर जो बात मालूम पड़ती है, यथार्थ जान पड़ सकती है, यथार्थ जान पड़ती है, उसे भी स्वीकार कर लिया जाता है। यदि कहा जाए कि वैज्ञानिक पद्धति का आधार ही तर्क या तार्किकता है तो इसमें किसी प्रकार का अतिशयोक्ति नहीं होगी। आगे कहा गया वस्तुनिष्ठता, यानी कि वैज्ञानिक पद्धति में ऑब्जेक्टिविटी पर विशेष जोर दिया जाता है। बिना वस्तुनिष्ठता के वैज्ञानिक निष्कर्ष निकालना किसी रूप में संभव नहीं है। वस्तुनिष्ठता का तात्पर्य आपको घटनाओं का अध्ययन ठीक उसी रूप में करना जिस रूप में वो है, ठीक है, आप कुछ छेड़छाड़ नहीं करेंगे अपने से, ठीक है, आप अपना दिमाग वहां पे नहीं लगाएंगे, बस दिमाग वहीं लगाना है कि जो चीज़ें घट रही हैं, जो घटना दिख रही है, ठीक है, जो घट चुकी है, उसके बारे में जो छोटी से छोटी जानकारी मिल रही है उसको हमें कलेक्ट करना है, ठीक है। कहने का तात्पर्य है कि वैज्ञानिक पद्धति का प्रयोग करते हुए अध्ययनकर्ता, ठीक है, या शोधकर्ता को प्रत्येक स्तर पर इस बात की विशेष सावधानी रखनी होती है कि उसके स्वयं के पूर्वाग्रह, विचार, भावनाएं, पक्षपात, दृष्टिकोण अध्ययन में बाधक नहीं बन जाए। उसे तो पूर्णतः निष्पक्ष यानी कि ऑब्जेक्टिव, वस्तुनिष्ठ होकर तथ्यों या घटनाओं का यथार्थ चित्रण करना है, निष्कर्ष निकालना है, प्रकल्पना की सत्यता, ठीक है, हाइपोथेसिस की सत्यता या असत्यता प्रमाणित करनी है। यानी कि अगर हाइपोथेसिस आपका सही हो रहा है तो सही, अगर गलत हो रहा है तो गलत। ये जो भी चीज़ निकल के आएगा वैसे ही आपको रखना है। यही वैज्ञानिक आपके पद्धति के गुण में आते हैं। तो देखिए आपका 21 मिनट हो गया, और अगर आप लोग आज की वीडियो पे थोड़ा सा कंसंट्रेट करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि वैज्ञानिक पद्धति के अंदर क्या-क्या चीज़ें आती हैं, इसमें क्या पावर है जिससे कि ये अपने निष्कर्ष को वैलिड बना सकता है, जनरलाइज कर सकता है, इसके अंदर क्या चीज़ें आती हैं, क्या, क्यों, कैसे का उत्तर दे सकता है, कारण और प्रभाव के संबंध को स्थापित करके उसकी व्याख्या कर सकता है, सामने ला सकता है। तो ये सभी चीज़ें अगर आप थोड़ा सा अंडरस्टैंड करेंगे तो आपके पीएचडी के एंट्रेंस एग्जामिनेशन में भी इससे बहुत ज़्यादा आपको सपोर्ट मिलेगा। इंटरव्यू अगर होगा तो पैनल के सामने आपका देखें तो एक बहुत अच्छा इम्पैक्ट होगा अगर इन सब चीज़ों पे आपका पकड़ अच्छा रहेगा तो। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही, और इससे जुड़ा हुआ कोई भी सवाल, कोई भी प्रॉब्लम आपको हो तो पूछ सकते हैं। और जब तक कि नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट नहीं लाते हैं तब तक के लिए thanks for watching educational channel, और आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।